गुड मॉर्निंग. तो चला प्रोसेस स्टार्ट करते हैं. अ, कोणी आहे का ज्यांना मराठी नाही कळत आहे? म्हणजे मग हिंदीमध्ये कंटिन्यू. ठीक आहे सर, काही लोक आहेत जे मराठीमध्ये नाही आहेत. ठीक है सर, काय हरकत नहीं, कोई तकलीफ नहीं है, हिंदी में कंटिन्यू करेंगे. हाँ तो देखो कल क्या हुआ था पहले वो बात करते. कल का जो लेवल हमने बनाया था, मार्केट यहाँ पे था, पहले पंद्रह मिनट का जो हाई था मार्केट ब्रेक नहीं कर पाया. तो सिंपल बात है, मार्केट ने पूरे दिन पुल बैक किया. जो लाइन हमने मार्क किया था, ऑब्जर्व क्या करना है कि जो लाइन हमने मार्क किया था बिल्कुल वहीं पे सपोर्ट ले रहा था और साइडवेज हो रहा था. जरूर इंट्राडे ट्रेड लेंगे तो मार्केट में प्रॉफिट नहीं आया होगा, लेकिन आपको अंडरस्टैंड करना है कि इस जोन में मार्केट आएगा तो मार्केट में एक रुकावट आएगी, गिरेगा नहीं, एक सपोर्ट लेगा. जब तक सेल पॉइंट के नीचे मार्केट नहीं जाता है तब तक पुट नहीं खरीदना है, ये चीज हमने अंडरस्टैंड करना था. और उसके नीचे जाता तो ही मार्केट में डाउन ट्रेंड था, और इसी वजह से देखो यहाँ पे पुल बैक हुआ, वहां पे सपोर्ट लिया और आज थोड़ा मार्केट ऊपर है. कल ट्रेड नहीं लिया होगा या तो लिया भी होगा तो शाम को तीन सवा तीन बजे आपने इंट्राडे के लिए निकाल दिया होगा. जब तक ये सेल पॉइंट के ऊपर मार्केट है तब तक आपको ट्रेंड अप कंसिडर करना होता है, कॉल बाय करना होता है, ये एनालिसिस हमें करना होता है. ये इसका मीनिंग था कल हमने जो निकाल के रखा था. बहुत बार क्या होता है कि लेवल जो निकालते तो अंडरस्टैंड नहीं होता है क्या करना है. तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि जब तक सेल पॉइंट के नीचे मार्केट नहीं निकलता तब तक मार्केट में अपसाइड का मूव रहेगा, ट्रेड बनाएंगे, बाइंग रेंज या तो ये सपोर्ट जोन के नजदीक आएगा तब ट्रेड बनाने का चांस मिलेगा. मार्केट गिर रहा था, यहाँ पे सपोर्ट मिला होगा, लेकिन ट्रेड बनाया तो भी तीन सवा तीन बजे बहुत, ये जो आज अपसाइड मूव हुआ था वो कल ही होना चाहिए था. इस ये कैंडल के बाद वापस मार्केट ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन वो नहीं हुआ और मार्केट यहाँ पे साइडवेज करके टाइम वेस्ट हुआ था, इसकी वजह से बड़ा मूवमेंट नहीं मिला जो आज आ सकता है मार्केट में. ये आपको कंसिडर करना है. पहले तो कल का मैंने आपको बता दिया बैंक निफ्टी का, सेम निफ्टी के लिए भी क्या था देखो कि जो लेवल था कंटिन्यूअसली इंडिकेटर के नीचे भी आ गया, कोई पैटर्न फॉर्म नहीं हो रहा था अपसाइड का, मार्केट नीचे नीचे आते जा रहा था. अपने बाइंग जोन में या तो सपोर्ट जोन में आएगा, वहां पे सपोर्ट लेगा तो जरूर ट्रेड ओपन करेंगे ही करेंगे. ये जोन के नियर अबाउट आपका ट्रेड ओपन होगा. सेल पॉइंट के नीचे जब तक मार्केट क्लोज नहीं करता है तब तक ट्रेड अप रहेगा. जरूर यहाँ पे ट्राई किया लेकिन क्लोजिंग बेसिस पे नीचे नहीं आ रहा था, मार्केट ऊपर था, इसलिए लेवल में कोई चेंजेस नहीं था. आज वापस मार्केट ऊपर आया हुआ है. अभी बात करते हैं कि आज के लिए लेवल क्या चेंज करना है. पहली बात तो अगर कोई प्रीवियस हाई मार्केट ने बना के रखा हुआ है और उसके बाद मार्केट ये पुल बैक कर रहा है और मार्केट क्लोज हो गया, तो ये जो हाई इसके ऊपर ही मार्केट गया नहीं है, तो जो लेवल हमने निकाल के रखा हुआ है ये कल के लिए भी मतलब आज के लिए भी वैलिड है, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं किया तो भी चलता है। पहली बात यह है, मतलब जो लेवल हमने कल बना के रखा हुआ है सेम लेवल आप आज यूज कर सकते हो, क्योंकि अभी भी कल का हाई मार्केट ने जो बनाया था, मतलब जब आपने कल 9:30 9:40 पे जो कैलकुलेशन किया था उसमें मार्केट में नया बाइंग आया ही नहीं, पुल बैक ही हुआ है। तो जब तक अभी ये जो कल का पहले 15-20 मिनट का जो हाई बना था उसके ऊपर मार्केट नहीं निकलता तब तक लेवल में कोई चेंजेस नहीं किया तो भी चलेगा। अब भाई कोई ऐसा होगा कि सर मैंने कल कुछ देखा ही नहीं, आज मुझे नया कैलकुलेशन करना है, वो जरूर नया कैलकुलेशन करने के लिए क्या कर सकता है, कल का डेट लेके नया कैलकुलेशन कर सकता है। इसलिए हम रोज का नया कैलकुलेशन जरूर कर सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी अगर आपने कैलकुलेशन करके रखा हुआ है और वही जोन में मार्केट साइडवेज मूव कर रहा है तो बार बार लेवल में चेंजेस करने की जरूरत नहीं होती है। ये पॉइंट आपको अंडरस्टैंड करना है। अभी देखो ये पहले 15-20 मिनट हो चुका है। अगर कोई बोलता अभी हम आए हैं, जैसे 9:30 को हम आए और अभी इसके आगे मार्केट में क्या होगा वो निकालना है, तो वो प्रोसेस कर सकते हैं। डेट ले लेंगे और आज के पहले 2-3 कैंडल में से जो भी कैंडल रहेगा उसका वैल्यू डालेंगे और आपको लेटेस्ट लेवल मार्क करते आएगा। ये पूरा प्रोसेस आपको अंडरस्टैंड करना है कि लेवल में चेंजेस कैसे करना और कब नहीं करना, ये प्रोसेस। इसमें कुछ डाउट होगा तो पहले पूछ लेंगे। यस, आप माइक जरूर अनम्यूट कर सकते हैं। हाँ, अलाउ किया हुआ है। और मैसेज देख लेता हूं मैं। हाँ, मैसेज सेंड कर सकते हो। अभी वो डिसेबल था, अभी चेक करो। सबको गुड मॉर्निंग। साउंड आ रहा है प्रॉपर? और अभी निकालते कि ये लेवल कैसे यूज करना है आज के लिए। देखो मार्केट में मोटा मोटी अभी यूएस मार्केट देखा है, बाकी सब देखा है, तो मार्केट वहां पे तो बढ़िया तेजी है, हमारे तरफ भी तेजी होनी चाहिए। आज हमारे वहां भी मार्केट में तेजी रहेगा, ये समझना है आपको। अभी सिर्फ एंट्री की बात है कि अगर जो लग रहा है, जो सबको पता है अभी, इसके अलावा अगर मार्केट में कुछ होता है और यहां से अगर मार्केट गिर जाता है तो मार्केट में कब निगेटिव कंसिडर करना मार्केट को, वो पॉइंट हम निकालेंगे। बाकी आज के लिए और कोई तकलीफ नहीं है। मार्केट का ट्रेंड ऑलमोस्ट क्लियर है कि मार्केट हर डिप में मार्केट में बाइंग आएगा, आपको अब ट्रेंड में ही बैठना है। सिर्फ कब मार्केट में ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा वो पॉइंट हमने निकाल लेना है। तो जो कल का लेवल निकाल के रखा हुआ है वही यूज करेंगे, तो कोई चेंजेस ही करने की जरूरत नहीं है। अभी मार्केट ये जो कल मार्केट जो 9:15 को जो पहले, पहले 10 मिनट में जो हाई बना हुआ है उसके ऊपर जब तक मार्केट नहीं जाता तो मार्केट क्या करेगा, नीचे आएगा, वापिस ऊपर जाएगा, वापिस ये साइडवेज अंडरलाइन मार्केट ऊपर नीचे करते रहेगा। तो लेवल में चेंजेस अगर डिसाइसिवली करना है, कोई ऐसा सोच रहा है कि मुझे 2-3 दिन के लिए पोजीशन रखना है, तो उस टाइम पे हर छोटी कैंडल के लिए चेंज करने की जरूरत भी नहीं होती। ये कैंडल हाई बना हुआ है तब आपने लेवल निकाल लिया था कल, अभी अगर वापस ये हाई के ऊपर मार्केट जाएगा तो लेवल में चेंज करो, तब तक लेवल में कोई चेंज नहीं करना है। और जब भी ये ट्रेड बना हुआ है तो ट्रेड बनाएंगे, लेकिन इसमें क्या होता है कि आपको बार बार एंट्री नहीं लेना होता है। एक बार ट्रेड ले लिया, या तो सेल पॉइंट के नीचे मार्केट जाएगा या तो मार्केट फिर नया हाई करेगा, तब तक आपको मार्केट में रुकना होता है। ये फ्यूचर ट्रेडिंग करने के लिए अच्छा होता है। आप जब इंट्राडे के लिए ऑप्शन में ट्रेड बनाएंगे तो आपको फिर थोड़ा सा करंट मार्केट के साथ रहेंगे तो ज्यादा अच्छा होता है। क्या होता है साइडवेज जोन में या तो इसमें क्या होगा फिर वो ऑप्शन में टाइम डिके हो जाता है, तो वो चीज नहीं होनी चाहिए। इसलिए हम क्या करते हैं कि हमेशा हर दिन का लेटेस्ट कैंडल लेते चलेंगे और टॉप लॉस ट्रेल करते जाएंगे। उससे क्या होगा कि आपको ज्यादा टाइम मार्केट अगर साइडवेज चला गया तो उसमें ज्यादा टाइम रुकने की जरूरत नहीं रहेगी, ये प्रोसेस रहेगा। लेकिन अब मेन प्रायर ट्रेड जो रहेगा वो अप ट्रेंड ही रहता है। जब तक इस जोन के मार्केट अभी नीचे नहीं जाता तब तक मार्केट को अप ट्रेंड कंसिडर करना है, ये दिमाग में रखना है। हर गिरावट में कोई यहाँ पे पुट साइड का सोचना नहीं है, मार्केट ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा है, ये सबको पता है। और यही चीज सबसे प्रॉब्लमेटिक होती है, अगर कोई चीज जनरलाइज हो जाती है ना तो ये आज जो ऐसे हो रहा है, देखो पता है सबको कि मार्केट बहुत ऊपर गया यूएस मार्केट, तो हर किसी को लग रहा था कि अपना मार्केट दो सौ ढाई सौ पॉइंट गैप अप चला जाएगा, लेकिन नहीं होगा, क्योंकि जनरल चीज नहीं होगा, जो सबको पता है वो चीज मार्केट में नहीं होगा। इसलिए यहाँ पे थोड़ा पैनिक करवाएगा और फिर रैली आएगा जरूर, लेकिन इसी टाइम को यही पे हमें टाइम देना जरूरी होता है मार्केट। और इसीलिए आपको पता क्या करना है कि ये अप ट्रेंड है, या पे साइडवेज कर ले या तो जो भी कर ले, हमें क्या पता करना है कि ये जो अप ट्रेंड है मार्केट डाउन ट्रेंड में कब जाएगा, वो चीज अगर आपको पता है तो फिर आप पैनिक नहीं होंगे और मार्केट को टाइम दे सकते हो। ये प्रोसेस दिमाग में रखना। यस, तो आज के लिए अगर सपोज that हमें नया लेवल निकालना है तो क्या कर सकते हैं, चार्ट बॉक्स में रिप्लाई करो। पहली बात तो मोस्टली जो लेवल है उसमें कोई ज्यादा चेंजेस नहीं है, मैंने आपको दिखा देता हूं एक मिनट कि जो लेवल है आज के लिए मैंने निकाल के रखा हुआ है, आपके सामने भी निकाल दूंगा। 20 तारीख का ऑलमोस्ट वही लेवल रहेगा, सेम लेवल रहेगा, बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं रहेगा। स्लाइटली अपने बाइंग जोन के ऊपर ही बैंक निफ्टी चल रहा है, तो पहले 15 मिनट के बाद आपको लेवल में चेंज करना तो क्या करेंगे, ये पहला कैंडल 1 2 3 टोटल 3 कैंडल है, 3 में से ये दोनों कैंडल तो रेडी है और कोई काम का ही नहीं है, सिर्फ पहला कैंडल ही है जो आपको यूज करते आएगा। लेवल में कुछ चेंजेस करना है तो चेंजेस कर सकते हैं, तो कैसे कर सकते हैं तो बताओ, आप बताएंगे।
ये जो फर्स्ट 15 मिनट्स के बाद 1 2 3, देखो कल का मैंने लेवल लिया होगा 19 तारीख लेवल निकल गया होगा, लेटेस्ट डिसाइसिव कैंडल लेके हमने कैलकुलेशन किया होगा, ये पहला कैंडल बना होगा। या तो कल जो हमने हाई से भी स्टार्ट करेंगे तो सेकंड कैंडल ये रहेगा, तो उसमें जो कल का लेवल कैलकुलेशन किया वही लेवल है, इसलिए उसमें मैं टाइम ज्यादा वेस्ट नहीं करता हूँ, कैंडल वही रहेगा। या तो आप यहाँ पे जाएंगे तो यही ये फर्स्ट और ये सेकंड हो जाएगा, अभी भी करेंगे तो, तो इसके लिए कोई तकलीफ नहीं, आप सेकंड कैंडल लेके भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट है 9:30 तक अगर ये बाइंग जोन के अभी ऊपर दिख रहा है तो आपको ट्रेंड क्या कंसिडर करना है, चार्ट बॉक्स में रिप्लाई करना है। अभी यहाँ पे नॉर्मल कैंडल पे देखेंगे तो देखो थोड़ा ऊपर से नीचे आया, साइडवेज चल रहा है, कोई ट्रेंड यहाँ पे क्लियर नहीं है, लेकिन ये इस जोन में आएगा तो बाइंग आएगा मार्केट में, ये कंसिडर करना है। और वही चीज कल भी हुआ था, ये देखो 19 तारीख को भी एग्जैक्टली सेम प्रोसेस हुआ था। ये सुबह सुबह मार्केट गैप अप हो गया, उसके बाद हम बोल रहे थे कि बाइंग जोन में सपोर्ट जोन में आएगा तो सपोर्ट लेगा। तो आपको एज अ स्विंग ट्रेडिंग अगर आप कर रहे हो, इंट्राडे तो हम बात करेंगे, अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करें तो देखो कि जब भी ये ऊपर से मार्केट है इस जोन में स्विंग ट्रेडर ट्रेड ओपन करता है और इस, इस इतना वो रिस्क लेता है, अगर यही से गिर जाएगा तो वो उतना टॉप लॉस ले लेगा, लेकिन यहाँ पे जो ट्रेड बनाया हुआ है अभी उससे आज वापस नया ट्रेड बनाने की जरूरत नहीं है, इसी को बोलते हैं स्विंग ट्रेडिंग। यस, अभी आपका डाउट लेते हैं, क्वेश्चन लेते हैं, फिर आगे की बात करते हैं। Good morning sir, good morning. Trend up रहेगा, कॉल बाय करेंगे, कॉल का लेवल अपडेट भी कर दिया है। अभी आप बताना है अगर कॉल बाय करना है तो कौन सा कॉल ले सकते हो आप, चार्ट बॉक्स में फटाफट रिप्लाई करेंगे, उसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। निफ्टी का भी दिखा देते हैं, देखो निफ्टी में भी देखो आज भी देखो वापिस ऊपर गया, पहला तीन कैंडल देखो 1 2 3, टोटल तीन में से पहले दो मतलब सेकंड और थर्ड तो डोज ही दिख रहा है। तो सिंपल चेंजेस क्या करना है आपको, अगर कोई भी चेंजेस करना है तो ये फर्स्ट कैंडल के लेवल के अकॉर्डिंग चेंज होगा। लेवल देखना है, मैं आपको थोड़ा जूम करता हूं मतलब पता चलेगा। हाँ, ये फर्स्ट कैंडल चलेगा 25,432, ये इंडिकेटर का वैल्यू दिख रहा है। और कल अगर हमने जो लेवल यूज किया था वो अगर आप देखेंगे तो ये भी देखो आप, ये कैंडल था हमारा 25,430, 29 पॉइंट समथिंग, तो 2-3 रुपए का डिफरेंस हो रहा है, इसलिए मैंने बोला इसमें कोई चांसेस डिफरेंस करने की जरूरत नहीं है। ये मॉर्निंग में जो हाई बना उसके बाद अगर मार्केट सिर्फ साइडवेज हुआ है, पुल बैक किया हुआ है और वापस मार्केट ऊपर ही नहीं गया है, तो लेवल में कोई चेंजेस नहीं होगा। यही लेवल आपको आज भी यूज करना है। और आज अगर मॉर्निंग में भी 9:30 के बाद बंदा कोई नया कैलकुलेशन करता है तो भी ये पहला कैंडल यूज करेगा, कैलकुलेशन आएगा ऑलमोस्ट सेम कैलकुलेशन आएगा, 1-2 रुपए इधर उधर हो सकता है। और ये पूरा जोन है बाइंग का, इसलिए आप ऑब्जर्व करो जब भी ये सपोर्ट जोन पे आएगा मार्केट को रिजेक्शन मिल रहा है, यहाँ पे भी लाइव पे दिखता होगा देखो ये नीचे आया और यही से रिवर्स करेगा। जरूर ये प्रोसेस चलता रहेगा। अभी ये कंफ्यूजन नहीं होना है कि इंडिकेटर रेड दिख रहा है, ग्रीन दिख रहा है, ये हमेशा दिखते रहेगा। इसलिए एक बार आपका ट्रेड हो गया, एक बार आपने लेवल प्लॉट कर दिया, इंडिकेटर को आप हाइड कर देंगे तो भी चलेगा। अगर किसी को कंफ्यूजन हो रहा है तो क्या होता है बार बार कि इंडिकेटर रेड दिख रहा है, ग्रीन दिख रहा है, ये लगता है, तो उसको हाइड कर दो, या तो फिर हिकानशी चार्ट रखो, आपका जो लेवल है, ये जो हमने लाइन ड्रॉ करके रखा हुआ है उसका अकॉर्डिंग मार्केट जहां पे भी मिलता है हमें कॉल बाय करना, ये प्रोसेस करना होता है। तो मेन चीज मतलब ये जो पुल बैक होता है ना, इसमें हमें लगता है कि मार्केट गिर रहा है, लेकिन उसको गिरना नहीं कंसिडर करना होता है। जो लाइन हम कैलकुलेशन करते हैं वो इंपॉर्टेंट होता है कि उस लेवल के नीचे मार्केट चला जाएगा तो डाउन ट्रेंड कंसिडर करना है। अगर आप देखो यहाँ पे 19 तारीख के लिए भी अगर आप एक दिन पहले का जो लेवल निकाला होगा, अगर वो सेकेंड कैंडल लेंगे तो उसको टच भी नहीं करेगा, टच भी नहीं करेगा। हमें सिर्फ लेवल में थोड़ा, हमने फर्स्ट कैंडल पहले तीन कैंडल में से क्यों लिया था, क्योंकि मॉर्निंग में ऐसा नहीं हो जाए कि मार्केट नीचे आएगा, बाइंग जोन को टच ना, मतलब एंट्री ना मिले, ये नहीं होना चाहिए, इसके लिए उसको थोड़ा फास्ट किया था, इसलिए मैंने यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस पे बात किया है। अगर आप बात करेंगे 19 तारीख को यहाँ पे अगर सेकेंड कैंडल लेते हैं तो बिल्कुल 330 समथिंग का सेल आया था, तो ये बाइंग जोन था मार्केट में। लेकिन क्या होता है, हर बार इतना ज्यादा डीप पुल बैक नहीं होता है मार्केट में, इसकी वजह से मॉर्निंग में हमें बार बार एंट्री चाहिए, नया एंट्री आना चाहिए। इसलिए पहले तीन कैंडल में हम सेकेंड कैंडल नहीं लेते, फर्स्ट कैंडल, लेटेस्ट कैंडल ले लेते हैं। इसका ये, इसकी वजह से ही जो सेल पॉइंट आप निकालते हो तो कभी कभी उसको टच करता है, लेकिन उसके नीचे, उस जोन के नीचे पूरा क्लोज करेगा तो कंसिडर करना डाउन ट्रेंड, वो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ये दिमाग में रखना। आ, क्या हुआ है, बैंक निफ्टी 53,100 का कॉल बाय किया हुआ है और 50 का 134 पे बाय किया। ठीक है सर, रुपए सर वो तो ठीक है, ऑलरेडी घेतला, ओके ओके, कोई तकलीफ नहीं है। थोड़ा साइडवेज कर रहा है, एक्सपेक्टेशन था कि थोड़ा जोर से भागेगा, लेकिन एक अच्छी चीज हो गई। कभी कभी ऐसा हो जाता कि आज ओपन होता और तुरंत मार्केट सौ डेढ़ सौ पॉइंट अगर रैली कर देता तो मूवमेंट छोड़ जाता, सिर्फ जिसने स्विंग ट्रेड किया होगा उसी को प्रॉफिट मिलता। अभी चांसेस है, अभी भी जो ट्रेड बनाएगा, यहाँ पे जो भी ट्रेड बनाएगा, इसके बाद अगर मार्केट में रैली आ रही है जिसकी चांसेस ज्यादा है तो मार्केट में इंट्राडे ट्रेडर को भी आज रिवॉर्ड मिल जाएगा, ये दिमाग में रखना है। बिल्कुल देखो यहाँ पे कोई दिमाग नहीं लगाएंगे, रेड ग्रीन रेड ग्रीन आप कुछ भी कर लो, यहाँ पे कोई ये नहीं बोल सकता यहाँ से मार्केट ऊपर ही जाएगा कि नीचे ही जाएगा। हमें दिमाग में क्या करना है, अपना प्लानिंग लेके बैठना है।
अगर हमने कॉल से ट्रेड ले लिया है, इस सेलिंग जोन के नीचे जाएगा तो वो लॉस लेना पड़ेगा, वो चीज है। अगर आप उतना मार्केट को अलाउ करेंगे तो यहाँ से आगे का जो प्रॉफिट आएगा वो प्रॉफिट हमारा रहेगा, तो वो चीज है। बहुत बार ऐसा होता है कि सर फिर आप तो ट्रेड बाय बोल रहे थे लेकिन मार्केट तो नीचे चला गया, तो वो तो हमेशा रिस्क रहेगा। इसीलिए हमने ये पॉइंट निकाल के रखा है ना कि मार्केट अगर हमारे अगेंस्ट जाता है तो कब उसको कंसिडर करना है कि ट्रेंड रिवर्स हुआ, तो सेल पॉइंट हमने इसीलिए एडवांस में निकाल के रखा। ट्रेंड अप है, इंडिकेटर बाकी सब कुछ बता रहा है, मार्केट नीचे जाएगा, अपने कॉल साइड में से एग्जिट हो जाना है, कॉल बाय करना ही नहीं है। कब? अगर ये सेल पॉइंट के नीचे मार्केट जाएगा तो कंसिडर करना है, अदरवाइज हर डिप में जब भी आपको लग रहा है कि ये अट्रैक्टिव लेवल पे, तो आप ट्रेड लेंगे, अपसाइड का काम करेंगे, ये प्रोसेस है। <clears throat> हाँ सर, कल तो मार्केट ऊपर से नीचे ही आ गया ना, तो ये प्रोसेस हो सकता है जरूर। <clears throat> हाँ, लेकिन उस कल मार्केट नीचे भी आया तो हमने पुट नहीं लिया, ये दिमाग में रखो कि यहाँ पे आप पहले कॉल लेंगे वापिस पुट लेंगे तो फिर वापिस ये ऊपर जाएगा तो पुट में भी पैसा नहीं बनेगा। तो इसलिए हम सिंगल ट्रेड करने की कोशिश करते हैं जो कि आपका प्रॉफिट में आने का प्रोबेबिलिटी बढ़ा देता है। तो ये चीज है, ये एक दिन ऐसा होगा अगर बहुत बड़ा गैप अप हो जाता है तो इस उस दिन ये ये रिस्क हमेशा रहता है। कोई अगर ऐसा अवॉइड करना चाहता है कि सर ये ऐसा दिन मुझे आइडेंटिफाई करना है, तो जब भी मार्केट बड़ा गैप अप करेगा, बड़ा गैप अप जैसे कल क्या था, गैप अप कर देगा बड़ा, तो उसके बाद आपको एक दिमाग में रखना है कि ट्रेड या तो ये पहले 15 20 25 मिनट का जो हाई है वो कंटिन्यूशन पैटर्न बनेगा, उसका हाई ब्रेक करेगा तो, अदरवाइज चुपचाप बैठना है, ट्रेड लेने की कोशिश नहीं करना। ये पुल बैक होने के बाद अगर कोई पैटर्न अच्छा बन जाता है, इंडिकेटर के ऊपर आ जाता है, वापस पुल बैक के बाद फॉलो फॉरवर्ड बाइंग दिखता है तो ट्रेड ओपन करो, तो वो आप अवॉइड कर सकते हो। लेकिन क्या होता है देखो, आप ये दिन देख के वो डिसीजन लेंगे, लेकिन एक दिन आएगा कि गैप अप होगा, मार्केट यहाँ तक आएगा, ये कैंडल, ये जो दो कैंडल बने ना, इसके बाद सीधा अपसाइड का रैली बनता है, फिर हम बोलते हैं कि यहाँ पे ट्रेड करना चाहिए था। तो इसलिए देखो ट्रेड करना पड़ेगा मार्केट में, कहीं ना कहीं एक टॉप लॉस आप अवॉइड करना है, ये कोशिश करेंगे तो फिर प्रॉफिट छोड़ देंगे। तो इसलिए मार्केट में एक टॉप लॉस जो कभी ना कभी जाएगा, हम भी बात करते देखो 80% 90% एक्यूरेसी का मतलब एक दो ट्रेड लॉस में जाएँगे, तो लॉस का क्या होता है कि यहाँ से घूम जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं घूमा मार्केट ने टाइम ले लिया तो आपको उसका पे, कॉस्ट पे करना होता है, बस बात इतनी ही रहती है, ठीक है। तो आप अभी बताओ कि ये जो सिचुएशन चल रहा है अभी यहाँ पे जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन में आप क्या रीड करेंगे, हमने क्या ट्रेड लेना चाहिए, कॉल लेना चाहिए कि पुट लेना चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है। ये Live Session हम अटेंड कर बैठ रहे हैं, इसका सबसे मेन चीज क्या है कि मार्केट में डिसीजन आपको लेते आना चाहिए।
कॉल वेट कर सकते हैं। वेट तो देखो सर, वेट करेंगे तो क्या होगा कि या तो आप यहाँ पे कुछ पैटर्न का अंडरस्टैंडिंग कर लो, जो पुल बैक पैटर्न चल रहा है ना उसमें कोई कंफर्मेशन आएगा तो ट्रेड कर लो, ये चीज कर सकते हो, अदरवाइज ट्रेड लेंगे। देखो ये ऐसा होता है मार्केट में, अभी अच्छा मूवमेंट आ रहा है, वेट फॉर यस 385, ये 385 लेवल कहां से निकाला सर? हाँ, डाउन ट्रेंड के लिए, डाउन ट्रेंड के लिए पाटिल सर, तो इसके नीचे जाएगा तो पुट की बात करेंगे, बाकी यहाँ पे नया ट्रेड अगर लेना है तो कॉल साइड हम ट्रेड ले सकते हैं। पहले देखो 1 2 3, अगर ये पहला 3 कैंडल अगर मार्केट में रेड दिख जाता, ये ग्रीन लाइन के ऊपर नहीं रहता तो मैं ट्रेड ही नहीं ओपन करता, लेकिन ये पहले 3 कैंडल ने मुझे इतना कॉन्फिडेंस दे दिया कि एक बार मैं कॉल साइड रिस्क ले सकता हूं, इसलिए मैं कॉल साइड की बात कर सकता हूं। अगर ये पहले 2-3 कैंडल, एक कैंडल ऊपर जाता और सीधा मार्केट 930 को इस ग्रीन जोन के नीचे क्लोज हो जाता तो फिर मैं कॉल भी नहीं ट्रेड ओपन करता, मार्केट को वेट एंड वॉच करने देता, वापिस अगर मार्केट ग्रीन के ऊपर क्लोज होता तो बाय करता, ये दिमाग में रखना। और अगर ये गिरते गिरते सीधा रेड लाइन के नीचे क्लोज हो जाता तो पुट साइड का ट्रेड ओपन करता। पहले 15 मिनट का इंपॉर्टेंस क्या है कि पहले 15 मिनट के बाद मार्केट कौन से डायरेक्शन में क्लोज हो रहा है। अगर पहले 15 मिनट में मार्केट ग्रीन लाइन के ऊपर क्लोज हो रहा है तो आपको फिर हर डिप में बाइंग करने की चेष्टा करना है। अगर नीचे क्लोज हो गया सेल पॉइंट के नीचे तो फिर पुट वो बाय करने की चेष्टा करना, ये दिमाग में रखना। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी देखो, ये इसके ऊपर था मॉर्निंग में, पहले 3 कैंडल के बाद ये जो पहला कैंडल है उसका लेवल करके आप री एंट्री करने के लिए लेवल फाइंड आउट कर सकते हो। अदरवाइज ट्रेंड अप है, पुल बैक हुआ है। और बैंक निफ्टी में तो बहुत अच्छा सर हुआ था, देखो कि बिल्कुल सपोर्ट जोन का इतना जबरदस्त रिस्पेक्ट किया और ये प्रॉपर यहाँ पे मार्केट में मूवमेंट हुआ। तो ये चीज क्यों हुआ था देखो कि ये जो, ये जो कंटिन्यूशन पैटर्न बन गया था ना, इसकी वजह से मार्केट को गिरने नहीं दिया, नीचे नहीं आया और यहाँ पे प्रॉपर सपोर्ट लिया। और अभी देखो ये जोन में अगर कहीं पे भी स्विंग ट्रेड बनता, कल अगर फ्यूचर बाय कर लेते तो ये रैली आपको मिलेगा। आज वापिस नया ट्रेड करने की जरूरत नहीं। देखो मैं वापिस रिपीट कर रहा हूँ, ये बार बार की बात नहीं है, जो इंट्राडे करे उनको इंट्राडे ही करना है। लेकिन एक स्विंग ट्रेड जो होता है ना, कि जो हम कभी कभी क्या होता है कि मार्केट बहुत बड़ा टॉप पे जाता है तब हम बोलते हैं कि कल के लिए पोजीशन कैरी करना, ये ऐसा नहीं होता है। आप अगर इस चीज को अंडरस्टैंड कर लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि सेल पॉइंट के नीचे नहीं है तो आज कौन सा पोजीशन लेके जाना है, वो चीज आप डिसीजन ले सकते हो और तब जाके आपको वो कॉन्फिडेंस आएगा और ये बात होगी। यस, देखो ये ऐसा रैली आएगा, इसके वजह से देखो बहुत बार क्या होता है कि हम ये छोड़ देते हैं और फिर जोर से मूवमेंट आता है और फिर बोलते हैं कि अभी क्या करूं। तो आपको ये गिर रहा है तब वो कॉन्फिडेंस आएगा, वो कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि ट्रेड लेना है, वो चीज का अंडरस्टैंडिंग करो। ये कैंडल ऊपर जाने के बाद तो हर बंदा बोलेगा अभी कॉल लूं क्या, उसका कुछ वैल्यू नहीं है। ये जब नीचे आ रहा है, आपने देखा होगा टेलीग्राम ग्रुप पे लगभग 925 के नियर अबाउट मैंने बता दिया, क्योंकि कल का जो एक्शन हुआ था वो एक्शन आपको कॉन्फिडेंस दे रहा था कि हमें कॉल लेना है, और इसकी वजह से देखो ये होगा। और यही चीज इंपॉर्टेंट होता है डिसीजन मेकिंग, स्पेशली इंट्राडे के लिए आपको ये डिसीजन बहुत फास्ट लेना होता है। बैंक निफ्टी में अभी भी इतना मूवमेंट नहीं है जितना निफ्टी को कर दिया, लेकिन आएगा, उसमें भी आ जाएगा। यस, कुछ क्वेश्चन होगा, कुछ माइंड में चलता होगा तो पूछते रहेंगे। तो ये आपको अंडरस्टैंड करना है कि कल जो मार्केट में मूवमेंट हुआ था, हाँ कल जो मार्केट में मूवमेंट हुआ था, ये जो नीचे हुआ था, ये री एंट्री का चांस था। जिनको देखो हमेशा आप एक, एक चीज हम थोड़ा डिस्कस करते चलो, क्या होता है बहुत बार कि एक बड़ा रैली होने के बाद अगर आपको मैं थोड़ा सा हायर टाइम फ्रेम पे लेके जाऊं तो आपको पता चलेगा देखो कि छोटा टाइम फ्रेम हमें इंट्राडे के लिए काम करना है, लेकिन अगर हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं तो मैं 15 मिनट या तो 30 मिनट्स का टाइम फ्रेम जो आपको स्विंग ट्रेडिंग करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये जो ऐसा होता है ना, तो बड़े कैप कैंडल के बाद थोड़ा मार्केट साइडवेज करती है, ये बाइंग जोन था, ये जो स्विंग ट्रेडर है उनके लिए, तो वो चीज आपको अंडरस्टैंड करना है। उससे क्या पता चलेगा, ट्रेड तो इंट्राडे ही करना है, लेकिन कब ट्रेड ले लेना है, कॉन्फिडेंस कब ज्यादा है और कब थोड़ा मार्केट में, अ, कॉन्फिडेंस कम होता है, वो आपको हायर टाइम फ्रेम देता है। इस पे डिसीजन नहीं लेना है, लेकिन ये अगर अप ट्रेंड में है, यहाँ पे अप ट्रेंड है, पूरा बाइंग जोन में मार्केट कंटिन्यू कर रहा है, तो आपको क्या पता चलेगा कि ये जो टाइम फ्रेम आप छोटा देखते हो और उसमें अगर मार्केट ऐसा थोड़ा निगेटिव दिखता है तो डरना नहीं है, वो डर कैसे खत्म होगा, तो इसके लिए आपको हायर टाइम फ्रेम सपोर्ट करेगा। ये इतना ही दिमाग में रखा, रखना है। यस, आ, कुछ डाउट था क्या? हाँ, किसने हैंड राइज किया था शायद। पच्चीस हजार छह सौ की कॉल ले सकते हैं क्या सर? आज तो कॉल ले ही सकते हैं, अपडेट भी क्या, रेंज भी दिया हुआ है मैंने, और कॉल ले सकते हो, आपको कोई तकलीफ नहीं है। और करना है तो एक कैलकुलेशन भी करते चलो। पच्चीस हजार छह सौ का कॉल अभी अगर आज सुबह कहाँ पे लेना था वो भी देख लेंगे, और अभी अगर मार्केट में चेंजेस हुआ है, मार्केट ऊपर गया है तो री एंट्री कैसे कर सकते हो वो भी देख लेंगे। पच्चीस छह सौ सर ने बताया, इसलिए उसका कैलकुलेशन करते हैं।
यस, पच्चीस छह सौ। अभी मार्केट कहाँ पे देखो, पहली बात तो हम क्या करते हैं कि दूर की कॉल लेने की कोशिश करते हैं। आप पहले बताओ मार्केट यहाँ पे 9:30 को लगभग मार्केट 25,485 के नियर अबाउट था। तो आज अगर हमें ट्रेड करना है तो 25,500 का कॉल सबसे बेस्ट रहेगा ट्रेड करने के लिए। ये हमेशा इसलिए वही ट्रेड दिया होगा, आप देखेंगे। अगर थोड़ा आउट ऑफ द मनी जाना तो 550 ले लेंगे, इससे ज्यादा नहीं जाएंगे। सर ने पूछा 600 का और आज मोमेंटम है तो आप 600 लेंगे तो भी पैसा बन जाएगा। लेकिन उसमें तकलीफ क्या होती है, ये कैंडल के बाद अगर मार्केट वापिस अपने ये बाइंग जोन पे आ जाता है तो 600 का कॉल सबसे ज्यादा गिरेगा, ये दिमाग में रखना होता है। यस, ये रैली आएगा सर आज। आज आप हर हर लेवल पे एंट्री कर सकते हो। यस, 25,600 अगर ये खरीदना है तो ये देखो यहाँ पे अगर आपने देखा होगा 600 का कॉल जो था, कहां पे मार्केट आया देखते कि बिल्कुल ओपन हुआ और उसके बाद नीचे आया और मार्केट 90 का लो करके वापस ऊपर जाए 135। तो यहाँ पे पब्लिक ने बाइंग किया होगा, आपको 9:30 के बाद पता चलेगा क्या। देखते हैं 25,600 का कॉल अगर आप खरीदना चाहते हो तो कहाँ पे जाना है, पहले अपने वेबसाइट पे जाएंगे, CTAcademy लॉगिन कर देंगे। आप कोई भी कैलकुलेशन कर लो, आपको वहीं पे विथ टाइम के पता चल जाएगा कि मार्केट में आपको ट्रेड कहाँ पे करना होता है। चलो इसको मैं वापस री लॉगिन कर लेता हूं। ऑप्शन का कैलकुलेशन हमेशा ऑप्शन मास्टर पे करेंगे। एनएसी ले लिया, 25 26, ठीक है, कॉल लेंगे 25,600 बोला, डेट ले लेंगे 19 का, गेट डेटा पे क्लिक करेंगे, डेटा अपडेट हो चुका है, प्रोसेस वही है। आपको दिमाग में रखना है कि मुझे बाय करना है अप साइड, आपका स्पॉट का लेवल आपको अप ट्रेंड बता रहा है तो कॉल बाय करना है, सिर्फ बाइंग रेंज निकालना है। हम क्या करेंगे, पहले 15 मिनट के बाद 1 2 3, कल रात को भी बैठेंगे तो भी चलेगा, कल रात को बैठेंगे, लेकिन वो क्या होता है कि फिर कॉल लेना नहीं, तो मोस्टली हम कॉल का कैलकुलेशन है तो पुट का कैलकुलेशन मॉर्निंग में 9:30 के बाद अगर मार्केट ट्रेंड कंफर्म हो जाए तो कोई भी एक कर सकते हो, पहले भी कर सकते हो, लेकिन कोई भी एक डायरेक्शन कंफर्म हो जाए उसके बाद कर सकता है। तो देखो ट्रेंड अप कंफर्म हो चुका था, 1 2 3, ये तीनों कैंडल तो कोई काम, दोनों कैंडल तो रेड है छोड़ देंगे, ग्रीन चाहिए, ये वाला लेटेस्ट कैंडल है, ये यूज कर सकते हो आप कैलकुलेशन अगर नया मतलब लाइव मार्केट में बैठ रहे तो। और मोस्टली हम सेकंड कैंडल लेते हो तो ये फर्स्ट और ये सेकंड, इसके पीछे तो जाने की सवाल ही नहीं है। 90.75 दिख रहा है, मैं यहाँ पे आऊंगा और इसे सिर्फ यहाँ पे प्लेस कर दूंगा 90.75। कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे, लेवल आपके सामने आ जाएगा कि आज अगर बाइंग करना था 112 तो आपका अप ट्रेंड कंफर्मेशन ऑलरेडी वो मॉर्निंग में ही हो जाएगा। ट्रेड कब लेना है, 83 पुल बैक पॉइंट है, 83 से लेके 101, इसके अंदर अंदर मार्केट कहीं पे भी मिल जाए आपको बाय करना है। टॉप लॉस सिर्फ 69 का लगाना है। अगर 69 का टॉप लॉस लगाएंगे आप कहीं पे भी बाय करो, मार्केट ऊपर जाएगा, आपको मिनिमम ये टारगेट मिलेंगे। और आपको नेक्स्ट फेज का टारगेट निकालने के लिए क्या करेंगे, एंट्री टॉप लॉस मिल जाता है यहाँ पे तुरंत, और थोड़ा बड़ा टारगेट के लिए सिर्फ यहाँ पे अप फेज का बटन दबाएंगे, अप पे क्लिक करेंगे, 158, 181, ये दोनों टारगेट आज आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो। जब टॉप लॉस जो है वही रखना है जो हमने पहले करे, टारगेट देख लो 159 और 181 ये टारगेट रहेगा। और मैं कैलकुलेट कर देता हूँ एंट्री के लिए आपके लिए, तो टा-, टारगेट हम अपडेट करते रहते हैं, ठीक है ना। तो टॉप लॉस फिक्स है, एंट्री फिक्स है, टॉप लॉस फिक्स है, और नेक्स्ट पेज, और अभी मार्केट जितना थ्रस्ट जनरेट करेगा तो वापस फॉलो बाइंग आएगा, तो हम थोड़ा बड़ा टारगेट चाहिए तो नेक्स्ट फेज में जा सकते हो, जितना है उतना चाहिए तो करंट फेज का टारगेट ले सकते हैं। तो ये जोन में कभी भी बाय कर सकते थे, लेकिन अभी क्या दिखेगा आप, अगर अभी है तो ऑलरेडी वो 128 समथिंग चल रहा है, थोड़ा ऊपर चल रहा है। अभी अगर मुझे नया एंट्री लेना तो क्या कर सकता हूँ, चार्ट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे। अगर हम यहाँ पे वापस री एंट्री करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, अभी मार्केट लगभग 138 समथिंग चला, फे-, पहले फेज का टारगेट कंप्लीट हुआ है, ट्रेड करना है। अभी ये कैंडल 5 मिनट का एक बार कंप्लीट हो जाने दो, ये कंप्लीट हो जाएगा, ये देखो कंप्लीट हो गया। अभी आप लेटेस्ट ये जो कैंडल है अभी का कैंडल, ये सेकंड, ये, ये करंट कैंडल चला वो तो मूविंग कर रहा है, उसको छोड़ देंगे। ये लेटेस्ट कैंडल है, इस कैंडल, ये कैंडल डिसाइसिव है कि नहीं, चार्ट बॉक्स में रिप्लाई कर दो पहले, ये डिसाइसिव है कि नहीं। मॉर्निंग में करेंगे तो 101 पे ही बाय हो जाता, ये डिसाइसिव है। अभी अगर री एंट्री करना है, और ये हमेशा होगा, यहां से और थोड़ा बहुत मार्केट नीचे आ सकता है, अगर आ रहा है तो आपको क्या करना है, लेटेस्ट वैल्यू देखो 99 पॉइंट समथिंग दिख रहा है, तो मैं 99 वापस एक बार डाल दूंगा वहां पे। इससे बोलते हैं लेटेस्ट कैलकुलेशन अपडेट हो जाता है आपका, 10-12 पॉइंट से ऊपर आ जाएगा। और कैलकुलेट क्लिक कर दो। अभी लेटेस्ट अगर ऊपर से मार्केट नीचे आएगा, अभी 120 140 पे चल रहा है, और अगर पुल बैक करेगा तो मार्केट ये जोन में 110 एटलीस्ट टेक एंट्री टू। एक बार ऑप्शन में ये हमेशा होता है, 140 चलता है, हमें लगता है बहुत ऊपर है, 110 कहां पे आएगा। आप देखना अगर मार्केट 10-15 मिनट के लिए वह-, वहीं पर रुक गया, वो प्रीमियम जोर से गिरेगा, तो ये 109 110 के नियर अबाउट आके वापस सस्टेन करेगा। तो उस टाइम पे अगर वापस नया री एंट्री करना, ट्रेड छूट गया है तो इस जोन को मार्क करो, उसके नजदीक आएगा तो फिर बाय करो। तो एडवांटेज क्या रहेगा कि आप जल्दबाजी में हायर प्राइस पे बाय नहीं करेंगे, ये इसका सबसे बढ़िया चीज रहती है। क्या होता है बहुत बार ऐसा लगता है, देखो 130 आ चुका है ऑलरेडी, ऑलरेडी 130 आ चुका है, देखो ये ऊपर से तो नीचे आएगा 113, 110, ये जो बाइंग जोन है आपको दिखेगा, आपको देखो ये देखो 110 है, ये 91 तो बार बार पुल बैक नहीं करेगा मार्केट, तो इसका एक्सपेक्टेशन नहीं करेंगे हम, लेकिन एटलीस्ट अगर प्राइस के ऊपर चल रहा है, एक बार लेवल आ चुका है, पुल बैक से बाइंग जोन आ चुका है, तो आप फिर 109, 110 से लेके 120 इस जोन के अंदर अंदर मार्केट मिलता है तो फिर ट्रेड वापिस नया ले सकते हो, ये दिमाग में रखना। ये लाइव मार्केट में ये इस हिसाब से देखो थोड़ा नीचे आया होगा, लगभग लगभग 126 आया था, तो ये करेगा। और अगर 5 मिनट मार्केट रुक जाए तो अगला कैंडल 120 के नीचे आ जाएगा। तो ये ऑप्शन में हमेशा ये चीज होती है। आपने देखा होगा यहाँ पे एंट्री क्या होगा, ऑलमोस्ट 139 का हमारा टारगेट था, 141 का है क्या, तो पहला थ्रस्ट जनरेट हो गया, वो कंप्लीट हो गया। अभी मार्केट नीचे आएगा 110, 120 के अंदर अंदर मार्केट यहाँ पे साइडवेज मूवमेंट करेगा, यहाँ पे आएगा और वहां से वापिस जब अगर ऊपर जाएगा तो 158 जाएगा और 181 जाएगा। ये, ये इस तरीके से मार्केट चलता है। तो आपको देखो बहुत बार ऐसा होता है, ये लोग पूछते भी है कि सर मार्केट 130 पे चला, आपने बोला 110 पे बाय करना है, तो ये मुझे भी दिखता है। उसके बाद जब भी मार्केट वहां पे आएगा तब आप ट्रेड ले सकते हो, उस जोन में आप ट्रेड लेने की कोशिश करो। जब मॉर्निंग में ट्रेड ओपन करेंगे शायद वो 110 को चलेगा, 120 को चलेगा। मैं बोलूंगा मार्केट 90, 83 समथिंग था, 83 तो 101 के अंदर आता है तो बाय करो। तो ये जब गिर रहा है तब ट्रेड करेंगे, तब ऑप्शन में पैसा बनता है। ऊपर जाने के बाद बाय करेंगे तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है पैसा बनाना। तो इसलिए वो जो जोन हमने बना के रखा हुआ है और स्लाइटली बड़ा रेंज बना के रखा है, क्योंकि आप ये 5-10 रुपए का रेंज अपने, अपने अंडरस्टैंडिंग से नहीं बना रहा है। ये जोन है, यहाँ पे सस्टेन कर देगा, नहीं करेगा तो पुल बैक पे आएगा। तो अगर कोई किसी को ये डाउट होता है कि सर मैंने 110 पे खरीदना है कि 91 पे खरीदना है, तो आप एक काम कर सकते हो, एक लॉट यहाँ पे ले लो, मार्केट नीचे आएगा तो दूसरा लॉट अगर ऐड करना है तो पुल बैक पे ऐड करो, बीच में कहीं पे भी ऐड नहीं करना है। नहीं तो क्या होता है, 110 पे आपने बाय किया, 105 आया वापस ऐड किया, 107 आया वापस ऐड किया, और वहीं पे ज्यादा लॉट हो जाते हैं। आप एवरेजिंग कर, ऐसा नहीं करना होता है। ये जोन है बाइंग का। उसके बाद अगर मार्केट आपके अगेंस्ट चला गया तो पुल बैक पॉइंट के नजदीकी कुछ ऐड करना है तो करना है, अदरवाइज ऐड करना ही नहीं है और सीधा सिंपल टॉप लॉस लेके फॉलो करना, ये दिमाग में रखना। तो इस हिसाब से ये प्रोसेस चलता रहता है।
तो यहाँ पे देखो, आप हमेशा ये Spot Analysis करेंगे तो ज्यादा आपको कॉन्फिडेंस रहेगा ट्रेड क्या लेना है। और एक बार ये पता चल जाए आप ट्रेड ले लो, बाइंग जोन में आया जो रेट चला आप ट्रेड ले लो। इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है बहुत बार कि सर ये हमने कैलकुलेशन करना था तो मैं ट्रेड लू की है। आपको पता है कि निफ्टी बाइंग जोन में है तो आपको जो भी लेना है 25,500, 550, 600 आपने बाय कर लेना है। सपोज 100 रुपए पे चल रहा था, 110 चल रहा, 105 चल रहा था, आपने बाय कर लिया। मेन चीज क्या है कि आपने ट्रेड ले लिया और ये अगर गिर रहा है तो टॉप लॉस क्या लगाना है, तब आप ये कैलकुलेशन कर सकते हो कि आपने जो भी 90 का यहाँ पे लगाया था, 90 समथिंग था, कैलकुलेट पे मैंने क्लिक किया, ये टॉप लॉस आया था हमारा 68 का, तो 68 का टॉप लॉस रहेगा हमारा। तो एंट्री तो आप मार्केट पे जब आपने बाइंग जोन पे Spot Analysis किया, उस बाइंग रेंज में मार्केट है, आप ट्रेड ले सकते हो। ये टॉप लॉस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। टाइम डिके के बाद इतना प्रीमियम हमें 68 के नीचे मार्केट क्लोज हो जाए निकल जाओ, कुछ मतलब नहीं है। टच किया 67 किया और वापस 70 चला गया, रुक सकते हो, 80 चला गया, रुक सकते हो। इसके नीचे अगर 5 मिनट का कैंडल क्लोज हो जाए तो निकलना, ये दिमाग में। तो ये एंट्री में कभी कभी होता है ना सर मैं लेट हो जाता हूँ, कुछ नहीं है, आपने ये लेवल तो हमने एक दिन पहले निकाल के रखा होता है, ये लेवल में चेंजेस करना होता है 5 मिनट में। 9:30 को आपने देखा कि कुछ चेंज करना है क्या नहीं करना है, तो लेवल है अंदर अंदर लेवल चल रहा है, आपने कॉल बाय करना है। कौन सा कॉल बाय करना है, अपने बाइंग रेंज के नजदीक का स्ट्राइक प्राइस का कॉल बाय कर लो। अभी सिर्फ बात है टॉप लॉस का लगाओ, ट्रेड ले लेंगे फिर कैलकुलेशन कर लेंगे, पता चलेगा कि लेटेस्ट टॉप लॉस क्या आ रहा है, वो टॉप लॉस मार्केट में लगा देंगे और आप मार्केट में चुपचाप बैठेंगे। ये रैली आ जाएगा तो प्रॉफिट बनेगा, नहीं आएगा तो टॉप लॉस आएगा। ये टॉप लॉस अगर आप एक्सेप्ट कर सकते हो तो ही आगे का प्रॉफिट रहता है। बहुत बार होता है कल का मोमेंट देख के आज ट्रेड ही नहीं किया होगा, लेकिन कल लॉस ले लिया है, आज ट्रेड नहीं किया होगा, तो ये चीज होगा। और यही चीज आपको अपनी तरफ से आपके माइंड सेट को अपडेट करना पड़ेगा। अदरवाइज क्या होता है, वो ब्लेम चलता है, सर मेरा ना कल ट्रेड किया था वो प्रॉफिट नहीं आया और आज इसलिए मैं कर नहीं पाया। तो ये नहीं होगा। कल का प्रॉफिट भी मार्केट ने दी, कल का लॉस भी मार्केट ने दिया होगा, आज का प्रॉफिट भी मार्केट ने दिया होगा। आपको सिर्फ अंदर मार्केट में बैठना है और वो डिसीजन लेने का स्किल आपको बढ़ाना है। इसलिए आपने ऑब्जर्व किया होगा मैं ज्यादातर Spot Analysis दिखाता हूँ, स्पॉट पे फोकस करता हूँ कि अगर आप एक चार्ट पे अगर पूरा डिसीजन ले सकते हो तो 10 जगह पे जाके कंफ्यूज मत हो। जब तक सेल पॉइंट के ऊपर मार्केट है मैं सिर्फ कॉल पे दिमाग लगाऊंगा, इस सेल पॉइंट के नीचे मार्केट निकल जाए तो फिर पुट का चार्ट देखना है, पुट लगाना है, अदरवाइज तो सिर्फ कॉल साइड बैठना है, ये दिमाग में रखो। आ, लिंक सर टेलीग्राम ग्रुप पे आ रहा है सर, लिंक टेलीग्राम ग्रुप पे आ रहा है।
नंदकिशोर सर, हाँ रिकॉर्डिंग तो मिल जाएगा सर, मैंने ग्रुप पे डाल दिया है, अपने ट्रेनिंग कंटेंट ग्रुप पे भी डाल दिया है। हाँ, एक, एक काम करते, सपोज दैट टेलीग्राम ग्रुप का लिंक सेंड, सर वो तो सबको पता है ना, अगर किसी को नहीं है, किसी के पास नहीं है तो डब, ये नंबर मैं डालता हूँ अभी यहाँ पे, ये नंबर से कांटेक्ट कर लेना है, वो आपको गाइड कर देंगे सर। गणेश स्टॉक सब कुछ सेम रहता है यहाँ पे, और कंफ्यूजन ना बढ़ जाए इसलिए मैं आपको यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट रखता हूँ। निफ्टी बैंक निफ्टी में पहले डिसीजन मेकिंग कर लो, वो समझ लो, फिर आगे की बात करो। ऑप्शन टेलीग्राम वर दिसत नाही सर, वो जो ट्रेनिंग कंटेंट ग्रुप है ना ऑप्शन टेलीग्राम में, फिर वो ऑप्शन का ट्रेड देखना है, वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ट्रेनिंग कंटेंट ग्रुप पे रिकॉर्डिंग आ रहा है, वहां पे देखना है, और ज्वाइनिंग का लिंक तो मैंने वहां पे दिया हुआ है। नहीं, ये अभी यहाँ पे डाल के क्या मतलब है, जो ऑलरेडी ग्रुप में है सर, आ, तो अभी वेबिनार ज्वाइन किया है तो लिंक है तभी ज्वाइन किया हुआ है ना, तो यहाँ पे शेयर करके मतलब नहीं है, टेलीग्राम पे होना चाहिए, टेलीग्राम ग्रुप पे है, क्योंकि जिसने ज्वाइन किया वही देखेगा यहाँ पे चार्ट पे, तो इसलिए यहाँ पे कुछ मतलब नहीं। Bank Nifty second phase target क्या है सर? वो नीलेश सर किसका कैलकुलेशन करो वो डिपेंड करेगा, स्ट्राइक प्राइस निकालो और सेकंड फेज पे क्लिक करो तो सेकंड फेज का टारगेट वहां पे आ जाएगा। अभी एक बात करना है, चलो अगर सपोज दैट दो मिनट के लिए और 53,100 का कॉल का कैलकुलेशन कर लो ना, फिर एक मिनट आते चलो, शायद कल हमने कौन सा किया था, फिफ्टी थ्री थाउजेंड, अ, फिफ्टी थ्री का किया था, अभी 100 करना है तो क्लिक करते हैं। जिनको स्टॉक करना नहीं है ऑप्शन इंडेक्स की जगह पे सिर्फ ऑप्शन स्टॉक सिलेक्ट करना होता है। सॉरी, हाँ कॉल ले लेंगे और ये 53,100।
और इसके भी टारगेट टॉप लॉस मिल जाएंगे आपको। गेट डेटा पे क्लिक किया तो डिसीजन मेकिंग कौन से चार्ट पे करेंगे, चार्ट बॉक्स में रिप्लाई कर दो पहले एक बार, नहीं तो क्या होता है कि सर वो ट्रेड मिस होता है, नहीं मिलता। देखो ये अभी 25,600 का देखो ये ऊपर आया, उसके बाद देखो ऑलमोस्ट 122 का लो कर चुका है, अभी 122 का कर चुका है। तो ये, ये हमेशा आएगा, और जब आपको ये लेवल का अंडरस्टैंडिंग रहेगा कि यहां से ये यहां तक जाएगा 140 तक, वो जो अपना टारगेट था पहले फेज का, उसके बाद मार्केट पुल बैक करेगा, कहां तक करेगा वो भी पता है। अगर वो लेवल तभी आप रुक पाते हो सर। यहां से अगर ये 200 रुपया होना है तो सीधा नहीं होगा, तो बीच में नीचे आएगा, वो बाइंग जोन है, फिर ऊपर जाएगा। नहीं तो होता क्या है, आपने लिया चालीस बीस रुपया दिख रहा था, थोड़ा नीचे आया, डर जाते हो। तो ये 40 से 120, 110 आने ही वाला है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। इसका मतलब ये मार्केट कुछ गिर नहीं रहा है, ये ऊपर जाने के लिए रेडी हो रहा है। कल जो मार्केट नीचे आया वो गिरा नहीं, आज के रैली के लिए मार्केट में रे-, रेडी, रेडी हुआ था। जरूर थोड़ा सा एक्सटेंडेड पुल बैक हो गया था कल, पहले हाफ में एक डेढ़ बजे के बाद उसने ऊपर जाना चाहिए था और थोड़ा रुक गया था। ये प्रोसेस होता है। तो ये जो ऊपर से नीचे आ रहा है ये बाइंग अपॉर्चुनिटी होता है, जब तक अपने टॉप प्लस सेल पॉइंट के ऊपर है तब तक, उसके बाद नहीं। ओके, 53,100 का देखते हैं, 53,100 शायद ऐड किया था। हाँ, अभी क्या करेंगे देखो, मॉर्निंग में तो ये 9:30 पे अगर आप देखेंगे तो एक कोई भी कैंडल होता है, यहाँ पे लेवल, ये लेवल यूज करना पड़ेगा मुझे 318 ये डाल के मुझे लेवल मिल जाएगा। लेकिन अगर आप अभी बैठे हो, ये तो करंट कैंडल छोड़ दिया, ये फर्स्ट और सेकंड, ये इनसाइडर था इसलिए छोड़ा, ये करंट अभी चल रहा है, ये कैसे बनेगा पता नहीं। ये फर्स्ट कैंडल और ये सेकंड कैंडल ले लिया, वैल्यू देखो 339 समथिंग दिख रहा है। तो मैं क्या करूंगा, सिर्फ वो इंडिकेटर का वैल्यू यहाँ पे डाल दूंगा अभी लेटेस्ट कैलकुलेशन के लिए, 339 कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे, लेवल आएगा। इस जोन में बाय करना चाहिए था, पहले हो गया होगा, अच्छी बात है, नहीं है तो आप अभी भी जब भी आएगा तो इस जोन में अगर मिलता है तो जरूर बाय करो। 295 के नीचे अभी नहीं जाना चाहिए। अगर 295 के नीचे अभी आज अभी जब हम बात करें इसके बाद अगर मार्केट जाता है तो इसको कंसिडर करना है, इसमें रुकने का कुछ मतलब नहीं है, निकल जाना बेटर रहेगा।
295 के नीचे क्लोज होना चाहिए। अभी मार्केट लगभग बहुत ऊपर चल रहा है तो ये ऐसा चलेगा, ये प्रोसेस होगा 400, क्योंकि हमेशा मार्केट पुल बैक नहीं करेगा। आपने ये सिर्फ आपने जो ट्रेड लिया हुआ उसका टॉप लॉस ट्रेल करने का प्रोसेस। अभी अगर ये वापस नया कोई डिसाइसिव कैंडल बन जाता है तो हम अपना लेवल चेंज करते रहेंगे, टॉप लॉस ऊपर लाते रहेंगे। नहीं बन रहा है, देखो ऊपर से देखो ये रेड कैंडल बन रहा है, नीचे कहां तक आएगा, 380 तक आएगा। ये ऑलमोस्ट अभी देखो 440 हो चुका है। नीचे लेवल देखते क्या है अपना, ये देखो 382 360। अगर मार्केट ऐसे ही पुल बैक किया, आधा घंटा 15 मिनट अगर मार्केट यही पे रेंज में अटक गया तो ये जो कॉल है इसका वैल्यू जो अभी 460 चल रहा है वो 360 दिखेगा। और इसका इंपॉर्टेंट क्या है, पहले ट्रेड लिया है तो कुछ नहीं करना है। अभी अगर नया ट्रेड लेना चाहते हो तो वेट करो, चार सौ चार साठ पे नहीं खरीदना है, नीचे आके खरीदना है। ये इसको अंडरस्टैंडिंग करना है। आपने ट्रेड लिया है और अगला प्रॉफिट चाहिए तो आप यहाँ पे निकल जाओ, ऐसा नहीं है यहां से गिरेगा ही, ऐसा नहीं होता है। सिर्फ नीचे आ रहा है तो 360 380 के नियर अबाउट वापस एक बार बाइंग आएगा जो मार्केट को आप नेक्स्ट फेज में लेके जाएगा। ये प्रोसेस होता है। हमेशा एक फेज कंप्लीट करता है मार्केट, थोड़ा साइडवेज होता है, पुल बैक होता है, फिर नेक्स्ट फेज को जाने के लिए रेडी होता है। अभी नेक्स्ट फेज का टारगेट अगर निकालना है, या आपको एंट्री टॉप लॉस है, नेक्स्ट फेज का टारगेट निकालना है, अप पे क्लिक कर देते हैं। ऑलमोस्ट 512 का पहला टारगेट रहेगा अभी। अभी नेक्स्ट फेज ऑलरेडी उसके नियर अबाउट ही मार्केट होगा। इतना हाई किया, देखो 510 का हाई करके आ रहा है। यहां से मार्केट कब निकलना वो मिलता है देखो, लेकिन मैं इस पे फोकस क्यों नहीं करता हूँ, क्योंकि ये होने के बाद लगता है कि जब 510 पे था तो आपको थोड़ी पता है कि 512 नहीं जाएगा, तो उन, वो टाइम नहीं करते आता है। उससे अच्छा मार्केट को रन होने दो और आपको टॉप लॉस प्लेस करते रहो, अपने टॉप लॉस को अपडेट ला करते चलो, ये प्रोसेस अच्छा रहता है। ये 510, 510 हुआ और 512 as good as target complete हुआ ऐसे लोग बोलते हैं, लेकिन आपने ऑर्डर 512 पे लगा के रखा हुआ है तो वो ट्रिगर नहीं होगा, वो आपको निकालना पड़ेगा, इसलिए ये चीज होता है। ये गिर रहा है, आने दो, 360 380 इसके जोन में आएगा तो वहां पे उसको एक ठहराव आएगा और फिर बाइंग आएगी और वो जोन अच्छा रहता है। फिर अगर नया एंट्री करना है, ये दिमाग में ऑलरेडी ट्रेड लिया हुआ है, टॉप लॉस लगा के चुपचाप बैठना है, ये होने देना है मार्केट। ये 510 से मार्केट नीचे आ रहा है, डर कब खत्म होगा? अगर आपको पता रहेगा कि ये होने वाला है तो तभी वो डर खत्म होगा, अदरवाइज फिर आपको मार्केट रुकने ही नहीं देता। आपको पता है ये जोन में आ सकता है, वापस बाइंग आएगा, तभी आप मार्केट में रुक सकते हो। यस, ये दो कैंडल बनेगा, वापस अगला बड़ा कैंडल बन सकता है, ये हमेशा चलता रहेगा। ये ऊपर 510 से नीचे आया मतलब मार्केट गिरा नहीं, ये पहले दिमाग में रखो, ये इसको क्लियर करो पहले।
ओके, तो नेक्स्ट जोन का 510 का है और उसके आगे और निकालना होगा, शायद हम टारगेट के लिए कर रहे थे तो और नेक्स्ट फेज पे कहां तक जा सकते हैं। ये तो सेकंड फेज हो गया। कभी कभी एक दिन में तीन फेज भी हो जाते हैं। तो थर्ड फेज देखना है तो आज मैक्सिमम 601, 601 अगर मिल जाता है, जो भी ट्रेड लिया हुआ है आपने 300 के नियर अबाउट और 600 मिल रहा है, आप प्रॉफिट बुक कर लो। ऑलमोस्ट मार्केट का आज का 70 टू 80% कवर कर दिया है। हाँ, ऑप्शन में कभी कभी 1500 भी हो जाता है, अलग बात है, लेकिन मोटा मोटी जनरल मार्केट का जो मोमेंट है इससे ज्यादा नहीं होगा। अभी ये इनसाइडर कैंडल बना हुआ है, ये पूरा साइडवेज जोन चलेगा। और ये जो कैंडल है ना जिसके अंदर ये इनसाइडर बना था, एक बार जरूर ऊपर जाने की कोशिश किया, अभी मार्केट नीचे आ रहा है, कहां तक आएगा? ये जो कैंडल है ना इसके ओपन वैल्यू तक, इस जोन तक, मतलब लगभग 200 तक अगर मार्केट नीचे भी आ जाए तो ये नॉर्मल है। मार्केट ये कैंडल, ये जो लेटेस्ट डिसाइसिव होता है इसका ओपन वैल्यू जो रहेगा वो, और मार्केट हाई बना, इस जोन में मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे खेलता रहता है, हमेशा होता रहता है। कहीं पे भी देखो आप कि देखो यहाँ पे भी देखेंगे तो लेटेस्ट डिसाइसिव कैंडल है, ये हाई और ये इसके नीचे, बस यहीं पे घुमा और फिर ऊपर गया, इसके ऊपर निकल गया। अभी मार्केट ये जो करंट कैंडल है इसका हाई और ये ओपन, इसके अंदर अंदर मार्केट घूमेगा, तब तक डरना नहीं है। मार्केट साइडवेज मूवमेंट चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है, वापस फिर मार्केट आएगा। हाँ, इसके नीचे मार्केट जाने चला जाने लग जाए तो फिर सोचना है कि मार्केट ज्यादा नीचे जा रहा है क्या, क्या करना है। अगर अच्छा प्रॉफिट में बैठे तो प्रॉफिट बुक कर लेना है क्या, तब की बात होगी। तब तक तो ये बिल्कुल अलाउ करो मार्केट को, तभी जाके आपका माइंडसेट बनेगा कि यस प्रॉफिट में बैठना है। हमेशा प्रॉफिट कम होते दिखेगा क्योंकि यहां से मार्केट यहां तक आएगा, यहां तक आ रहा है तो ये प्रॉफिट सिर्फ पुल बैक कर रहा है, वापस बड़ा थ्रस्ट आएगा और एक 10-15 मिनट ही मार्केट ऊपर जाता है। ज्यादातर मार्केट आपको ये, ये यहाँ पे जो प्रॉफिट दिखा होगा ना, अगला एक घंटा वो प्रॉफिट कम करते दिखेगा और एकाएक ही 2-3 कैंडल बनेंगे कि जो वापस ऊपर के लेवल पे जाके बैठ जाएंगे, वापस फिर एक घंटा मार्केट ऐसे करेगा। इसीलिए लोग अपोजिट पोजीशन बनाते हैं कि उनको लगता है कि नहीं अभी भी अगर किसी ने पुट लेकर रखा होगा तो उसको हमेशा बिलीव करेगा कि नहीं अभी भी उसका प्राइस बढ़ रहा है, अभी यहाँ पे गिर रहा है, यहाँ से इतना जोर से गिर गया मार्केट, इसलिए वो ट्रेड में बने रहते हैं। और वही लॉजिक है कि ट्रेड में बंदा अपोजिट डायरेक्शन में क्यों बनता है, क्योंकि मार्केट करंट डायरेक्शन में चलता ही नहीं है। आप ऑब्जर्व करेंगे तो जो अब ऊपर जाना है तो हमेशा वो गिरते ज्यादा दिखेगा। अभी देखो ये दो कैंडल तीन कैंडल मार्केट ऊपर गया है, उसके बाद आप यहाँ पे पांच छह कैंडल मार्केट गिरते दिखेंगे, ऐसा लगता है कि अभी नीचे ही आ जाएगा, अभी आ जाएगा, कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाएगा। ये वेट करते रहते हैं और इसकी वजह से बंदा लॉस दिखते हुए भी लॉस में ज्यादा टाइम रुकता है। रीजन ये कि मार्केट हमेशा उस तरीके से मूव करता है।
और प्रॉफिट में क्यों नहीं रुक पाते? क्यों प्रॉफिट तो सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए बढ़ते दिखा, एक घंटा प्रॉफिट कम होते दिखेगा, इसलिए लगता है कि जितना मिला उतना ले जाओ। तो ये प्रोसेस होता है, ये हमेशा ऐसा करेगा, फिर वापिस ऊपर आएगा, तो ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलता रहेगा। ये आपको अलाउ करना पड़ेगा मार्केट में। आप अगर ये अलाउ कर सकते हो तो ही मार्केट में अच्छा पैसा बनाएंगे। परविंद्र सिंह, ये ये पूरा प्रॉपर ट्रेनिंग है, कोई चीज हम ये नहीं, वेबसाइट अपना चार्जेबल है, ट्रेनिंग जो ले रहे उन्हीं को ये पूरा रहता है, उनको एक्सेस है ऑलरेडी। माझे सिटी ऑप्शन टेलीग्राम चैनल दिसत नाही सर। जिनको ऑप्शन का चैनल नहीं दिख रहा है तो आपका मे बी पैकेज एक्सपायर हो चुका होगा, वो एक्टिव कर लो तो दिख जाएगा। आकाश सर से कांटेक्ट कर लेना है, सोनार सर। लाईव्ह मार्केटमध्ये खूप छान माहिती मिळाली, कॉन्फिडन्स बिल्ड केला sir. Okay sir, thank you so much sir, thank you so much. Jain sir double two double two. अभी लेवल में कोई चेंजेस करना है क्या? अच्छी बात है, चलो देखते हैं, चेक करते हैं। अभी पहली बात करते हैं, चलो चार्ट पे जाते हैं। ये जो एनालिसिस हमने किया हुआ है, अभी यहाँ पे मार्केट आ चुका है। पहले तो अपने लाइन में लेवल आ चुका था। अभी देखो, इसका एक सिंपल दिमाग में रखो, ट्रेड बन गए नाइन थर्टी के बाद, बार बार चेंज करना है तो कैसे करना वो मैं बता देता हूँ पहले आपको। अदरवाइज बहुत बार नाइन्टी परसेंट लोगों का क्या होता है कि सर मैं जॉब पे रहता हूँ, बाकी सब चीजें रहती है। तो मैंने हमने लेवल कैसे बनाया, जो आपने मॉर्निंग में 9:30 के बाद जो लेवल आपका फाइनल हुआ और उस जोन में मार्केट आ चुका था, बाइंग हो चुका है, टॉप लॉस सेल पॉइंट पता है, एंट्री पता है, सब कुछ ठीक है। तो इसके बाद कोई चेंजेस नहीं किया, ये जो लाइन हमने मार्क करके रखा हुआ है ये दिन भर के लिए वैलिड है, इसमें कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। जब तक मार्केट इस जोन में कभी भी आएगा वापिस एक बार बाइंग आएगा। ये हो गया जो स्टैटिक काम करेंगे, दिन भर मार्केट को देखना नहीं है, एक बार सुबह ट्रेड करेंगे, दिन का एक ट्रेड की जो हम बात करते हैं इसके लिए। अभी सेकेंड ऑप्शन क्या होता है कि आप कंटिन्यूसली स्क्रीन पे बैठेंगे, सवा नौ से साढ़े तीन तक मार्केट को करना है, वॉच करना है और मार्केट में आपको नया, नया टॉप लॉस निकालते रहना है। कर सकते क्या करेंगे, लेट्स समझो हम यहाँ पे बैठे हैं, लगभग सवा दस बज चुके हैं, तो सवा दस तक तो कोई चेंजेस नहीं करते। सवा दस के बाद अगर कोई भी कैंडल बन रहा है, ट्रेड तो पहले ही ले लिया है, जो प्रोसेस हो चुका है। सिर्फ अभी बात क्या है कि अगर हमने यहाँ पे बाइंग जोन में बाय कर लिया है, मार्केट यहाँ से सौ सवा सौ पॉइंट ऊपर भी आ चुका है और यहाँ से वापस गिरेगा तो मैं लॉस नहीं लेना चाहता हूं, तो फिर अभी टॉप लॉस प्रॉफिट में आना चाहिए तो कहाँ पे, तो आप क्या करते हैं, नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि जहां पे मार्केट है आपके कॉस्ट टू कॉस्ट लगा देते हैं और फिर मार्केट आता है आपको निकालते हैं, वापस ऊपर भाग जाता है। तो ये तरीका तो कोई प्रोफेशनल मतलब एक साइंटिफिक तरीका नहीं है। हमें क्या करना है, मार्केट अभी है, हम इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि चलो इस पॉइंट पे अगर मार्केट को डाउन ट्रेंड में जाना है तो कब जाएगा। तो जो भी टाइम पे आप मार्केट में बैठे हो, यहां से लेटेस्ट सेकंड जो भी हाई बना हुआ है, एक्चुअली हाई से देखेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, हाई से सेकंड डिसाइसिव कैंडल ले लेना है। तो ये देखो यहाँ पे भी आएंगे तो ये तो सब इनसाइडर है, छोड़ देंगे। ये वाला फर्स्ट इनसाइडर डिसाइसिव कैंडल मिल गया, यहां से सेकंड डिसाइसिव मिल गया। अभी आपने मैंने ये कैंडल पे कर्सर रखा हुआ है, इंडिकेटर का वैल्यू बता देना है मुझे, चार्ट बॉक्स में मैं रिप्लाई करेंगे। ये देखो फर्स्ट और सेकंड। तो अगर टॉप लॉस में लेवल में कोई चेंजेस करना है तो ये सेकंड डिसाइसिव हमेशा 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे कभी भी आ जाओ, उस टाइम पे जो मार्केट ने हाई बनाया वहां से सेकंड डिसाइसिव कैंडल पे आपने कर्सर रखना है और लेटेस्ट आपका वैल्यू बता देना है इंडिकेटर का। यस, क्या वैल्यू है, एक मिनट मैं वापस रखता हूं। हाँ ये वैल्यू बता दो सुनील सर, वो भी कर देंगे, वो भी कर देंगे। इंडिकेटर का वैल्यू बता देंगे सब लोग। Twenty five thousand four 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 sixty seven है सर।
हाँ 467 है, परफेक्ट। तो 460 मैंने क्या किया, यहाँ से पीछे पीछे गए, या तो डायरेक्टली हाई से सेकंड डिसाइसिव कैंडल ले लेंगे। डिसाइसिव का कंडीशन सबको पता है, नहीं है तो ट्रेडिंग में पता चलेगा। तो ले लिया twenty five four sixty seven point ninety eight. चलो जाते हैं, ये तो ऑप्शन का कैलकुलेशन है, इंट्राडे पे जाएँगे। बैंक निफ्टी देखो 19 तारीख का डेट ऑलरेडी मैंने हमारा, ओके निफ्टी का है, ये निफ्टी ले लेते। हाँ, तो अभी क्या करना है, जो कल लेवल यूज किया था उस लेवल को अपडेट करेंगे। 25,467 डाल दूँगा लेटेस्ट और कैलकुलेट पे क्लिक कर दूँगा। लेवल आपके सामने कि अभी अगर मार्केट को डाउन, अभी जो भी रेट पे मार्केट है, आपको अगर नया ट्रेड लेना है तो इस जोन में आता है तो उससे री एंट्री का चांस मिल जाएगा। अगर वो चीज नहीं होता है, आपने ट्रेड ले लिया है, पहले कल ट्रेड लिया हुआ है, आज सुबह लिया है, जब भी लिया हुआ है, आपको ऑब्जर्व क्या करना है, ट्रेंड अप चला है, अच्छी बात है। अगर 433 के नीचे अभी मार्केट निकल जाए, जो टाइम पे हम बात करें तब की, इसके बाद अगर मार्केट 433 के नीचे जाएगा तो फिर निकल जाना है, प्रॉफिट बुक कर लेना है या तो जो भी है। लेकिन यहाँ पे इस प्राइस के बाद अभी डाउन ट्रेंड आ जाएगा, ये कंसिडर करना, ये इसका मीनिंग है। तो 433 आपको पता चलेगा। मतलब क्या है कि आपने जो ये कैलकुलेशन किया, ये लेवल निकाला, कल का ये लेवल था, इसको मैं थोड़ा सा ओके, इसको मैं प्लॉट करता हूं 25,433, ठीक है, और ओके कर दिया। तो क्या था कि मॉर्निंग में जो आपने यहाँ पे बाय किया होगा, तब आपने ये सेल पॉइंट जो लिखा था वो टॉप लॉस था हमारा। अभी मार्केट ऊपर आ चुका है तो यहाँ से, यहाँ से टॉप लॉस अपना 40-50 पॉइंट ऊपर आ चुका है। मतलब अगर मार्केट अभी यहाँ से गिरता है, ये जो लेटेस्ट रेड लाइन मैंने प्लॉट किया इस प्राइस के बाद, या तो मैं इसको क्या करता हूँ, एक काम करता हूँ, ये यहाँ से दिखाता हूँ आपको, हमने कैलकुलेशन कब किया, ये कैंडल पे किया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डबल क्लिक किया और twenty five four four thirty three. तो अभी हमने ये मॉर्निंग में ये लेवल यूज किया, ये बाइंग जोन था, ये सेलिंग पॉइंट था, इसके नीचे जाता तो हम निकल जाते। हमने ट्रेड ले लिया, मार्केट ऊपर गया। अभी हमें अपना रिस्क कम करना है तो यहाँ से उठा के यहीं पे क्यों लेना है, ये फर्स्ट, ये सेकेंड, सेकेंड कैंडल का इंडिकेटर का वैल्यू लिया, मुझे लग रहा है इसलिए 433 नहीं लगा रहा हूं। आपने ट्रेड 420 पे लिया होगा, 450 पे लिया होगा, 400 पे लिया होगा, 460 पे लिया होगा, टॉप लॉस आपका ये रेड लाइन पे रहेगा। तो ये मार्केट का टॉप लॉस रहेगा। इससे बोलते यहाँ से जो टॉप लॉस था इसको ट्रेल कर दिया, ये हो गया। अभी नया टॉप लॉस, इसके बाद अगर मार्केट नीचे आता है, इस रेड लाइन के नीचे जाता है तो आपको निकल जाना है, जो भी प्रॉफिट होगा लॉस होगा निकल जाएँगे।
अभी सवाल आता है कि ये बार ये टॉप लॉस लगा लिया, अभी अगर वापिस मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है तो नया टॉप लॉस कब ढूंढना है? तो सिंपल बात है, इसके बाद अभी जब भी नया डिसाइसिव कैंडल बनेगा, डिसाइसिव कैंडल अगर वापिस बनता है मार्केट में तो वापिस आप टॉप लॉस अपना अपडेट कर सकते हैं। तो ये बात है, अभी दिमाग में क्या ट्रेड ले लिया है, टॉप लॉस पता है, नया टॉप लॉस भी आ गया, टॉप लॉस ट्रेड भी कर लिया है। अभी यहाँ पे जब तक वापिस कोई नया डिसाइसिव कैंडल नहीं आता तब तक चुपचाप बैठे रहना है, मार्केट को जो करना है करने देना है। और अगर मार्केट डिसाइसिव मतलब देखो यहाँ पे देखो ये कोई भी डिसाइसिव कैंडल नहीं, क्योंकि ये, ये कैंडल के अंदर ये हाई और लो के अंदर चल रहा है, तो चुपचाप बैठेंगे। अगर ये नया डिसाइसिव कैंडल बन जाएगा तो नया डिसाइसिव कैंडल सेकंड जो रहता है उसका यूज करते इंडिकेटर वैल्यू में डालते रहूंगा और ये रेड लाइन मेरा ऊपर ऊपर आते रहेगा। इसकी वजह से मैं मैक्सिमम रैली मार्केट में कवर कर पाता हूं। ये प्रोसेस, ये देखो ये 510 से लगभग 200 402 तक आ चुका था यहाँ पे, और यहाँ पे अभी मार्केट थोड़ा सा रिवर्स होने की कोशिश कर रहा है। और ये 600 का जो 25 600 का हमने कैलकुलेशन किया था, देखो ऑलमोस्ट 112। आप अगर ऑब्जर्व करेंगे, अभी दो मिनट दस मिनट पहले मैंने बात किया था, देखो कि मार्केट 140 पे था। शायद कल किसी ने मुझे कॉल भी किया था, सर आप रेंज अलग देते हो मार्केट ऊपर चलता है। अरे मुझे भी दिख रहा है, लेकिन 140 पे खरीदना नहीं है। हमने क्या बोला, आपने अभी कैलकुलेशन किया था, देखो आपको पता चलेगा कि कहां पे गया ये ऑप्शन का, ये पच्चीस छह सौ, ठीक है। तो हमने क्या रेंज निकाला कि इस जोन में मार्केट कहीं भी, भी आ जाए बाय कर लो। ये प्राइस हमने निकाला था और लेटेस्ट वैल्यू कुछ भी मैंने 99 लगाया था वहां पे, तो अगर उसके बाद कैलकुलेशन करना है तो, तो ये बाइंग जोन यहाँ पे आ चुका था। ये देखो 110 और 120, मतलब 110 तो था ही था, और अभी आपको पुल बैक कर रहा है ना, हर बार पुल बैक पे नहीं आएगा, सुबह आ चुका था। ये जोन था 109 समथिंग और 110 मैक्सिमम। तो आप देखो कब था ये, जब मार्केट यहाँ पे था, ऑलमोस्ट आप टाइमिंग देखो 10-15 मिनट पहले हमने किया था, यहाँ पे 140 130 के ऊपर ही चल रहा था, और तब हमने बताया ये नीचे आएगा और लो करेगा 110 के नियर अबाउट 120 के अंदर, यहाँ पे किया और यहीं पे बाइंग आया। आपने बताना है ये मार्केट में जब ये ऊपर था तो अब हमने बताया कि इस जोन में आएगा तो बाइंग आएगा। अंडरस्टैंड हुआ कि नहीं हुआ? और इस लेवल का अंडरस्टैंडिंग होगा तो फिर आप ट्रेड ले पाएंगे। निकलना है टारगेट, पहला 139 का टारगेट बुक कर दिया, री एंट्री करना है तो इस जोन पे बाय करो, कहीं पे भी बाय करके मतलब नहीं है, ये निकालने के लिए वो सिस्टम बना के रखा हुआ है, ये पहले सोचना है। तो आप अगर ये लेवल प्लॉट कर पाएंगे, इसका मीनिंग ऐसा अंडरस्टैंड करो कि इस जोन में मार्केट आएगा तो बाइंग आएगा मार्केट में, और बाइंग आ गया जब तक 77 के ऊपर है तब तक कोई डरना नहीं है, मार्केट वापस ऊपर जाएगा। नेक्स्ट फेज का टारगेट हमेशा आप निकाल सकते हो। तो इस हिसाब से मार्केट में करना है। ये पहले हम यहाँ पे बैठे थे, ये चार कैंडल यहीं पे रुकेगा और यहीं से ऊपर जाएगा, ये किसी को पता नहीं होता है, मैं भी बोलता हूं, लेकिन आप कैलकुलेशन यूज कर सकते हो कि जो यहाँ पे थ्रस्ट जनरेट हुआ था, इस थ्रस्ट को मार्केट कहां तक नीचे पुल बैक करेगा तो वापिस बाइंग आएगा। वो प्रोसेस आपको अंडरस्टैंड करना होता है और ये आप प्रैक्टिस से आएगा, जितना करेंगे, जितना मार्केट पे बैठेंगे तब कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ये प्रोसेस है, ठीक है। तो ये इसका भी लेवल आ गया, देखो लेवल आ चुका है। अभी यहाँ पे ये कैंडल बना, आप बताओ इस कैंडल का यूज करके टॉप लॉस चेंज करना है क्या? ये कैंडल का यूज करके टॉप लॉस चेंज करना है क्या? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि ये जो कैंडल है इसका हाई और लो देखो, ये सब इनसाइडर मूवमेंट चल रहा है कि यहां से मार्केट थोड़ा नीचे भी गया, यहां से ऊपर भी गया। मैं ना उससे दुखी होने वाला हूं ना खुश होने वाला हूं। ये बिल्कुल साइडवेज मूवमेंट है। दस पॉइंट गिरा और दस पॉइंट बढ़ा, कुछ मतलब नहीं है। जब तक ये हाई मार्केट ब्रेक नहीं करता तब तक अगले फेज तक मार्केट मूव नहीं करेगा। जो मेरा प्रॉफिट दिख रहा है हजार पांच सौ रुपये ऊपर नीचे चलता रहेगा। इसके बाद अगर इस पे नया कैंडल बन जाए तो फिर दो तीन कैंडल बनेगा, वो पंद्रह बीस मिनट के लिए मार्केट में वो मोमेंटम रहता है। दो तीन कैंडल बनाएगा, वापिस एक ब्रेक लगाएगा, और ये प्रोसेस हमेशा चलता रहता है। ये पंद्रह मिनट मार्केट को राइड करना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहां से लगभग देखो ये पंद्रह मिनट तो हो गए मूवमेंट का, एक दो तीन चार पांच छह, ऑलरेडी एक घंटा आधा घंटा हो चुका है। आधे घंटे में मार्केट कहीं पे भी नहीं गया है। और यही अंडरस्टैंडिंग है कि आप मार्केट में ये मतलब एक्साइटमेंट या तो थ्रिलिंग करने के लिए मार्केट नहीं है, मार्केट पेशेंस का गेम है। वो चीज जो डेवलप कर लेगा उसी को प्रॉफिट आता है। बाकी तो जो भी करेंगे, कुछ ले लिया, आ गया, चला गया, ये प्रोसेस हमेशा चलता रहेगा। लेकिन आप अगर ये चीज अपने आप को डेवलप करेंगे, अपने आप में ओवर अगर मतलब वो अंडरस्टैंड करेंगे कि ये ये होता है मार्केट में, ये हमेशा प्रॉफिट जब कम होते दिखेगा तो दर्द होता है, तकलीफ होती है, ये हमेशा होगा। लेकिन जब तक ये सहेंगे सहेंगे नहीं तब तक आगे का प्रॉफिट नहीं मिलेगा। और वो चीज का आदत जब करे मिलेगा, इसके लिए मैं हमेशा बोलता हूँ क्वांटिटी कम रखो। जितना कम क्वांटिटी रखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मार्केट में रुकना अच्छा है। और कम क्वांटिटी लेके जब आप ट्रेड कर पाओगे और लंबा रैली लेने का अगर आपकी आदत हो जाएगी तो क्या होगा, रिस्क कम लेंगे और प्रॉफिट उस कम रिस्क पे ज्यादा प्रॉफिट आएगा। ज्यादा मतलब जो दस हजार कमाना है, पांच लॉट लेके दस मिनट में निकल जाता है, कोई तकलीफ नहीं है। ये मोमेंटम ट्रेडिंग अलग बात है, वो करेंगे। लेकिन एक लॉट लिया, दो लॉट लिया, मेरा रिस्क था दो हजार का और प्रॉफिट बुक किया पांच हजार का, तो ये जो रहेगा वो लॉन्ग टर्म सस्टेन करने के लिए आपको अलाउ करता है।
चलो, तो ऑलमोस्ट आज का टाइमिंग अपना कंप्लीट हो चुका है, पांच मिनट एक्सिट हो चुका है। यहाँ पे कोई भी टॉप प्लस ट्रेल नहीं करना है। अगर कोई नया डिसाइसिव कैंडल आता है तो ही ये जो लेवल है इसको चेंज करके ऊपर आना है, तब तक वही प्रोसेस यूज करते रहना है। ओके, मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर लेता हूं, कुछ डाउट होगा तो फिर पूछना है।